Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो ये जावा स्क्रिप्ट जो webdesigning है उसका जावा स्क्रिप्ट webdesigning में ही जावा स्क्रिप्ट है एक चैप्टर, तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन ये है। जावा स्क्रिप्ट का पार्ट टू वीडियो है ये, तो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। याद कर सकते हैं मतलब m2R5 का ये कितना है, जावा स्क्रिप्ट में जो सेवन वीडियो है, पार्ट एट वीडियो है, सॉरी पार्ट एट या नाइन वीडियो है। तो चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी, इसके पहले ट्वेल्व क्वेश्चन हो गए हैं, उसके आगे क्वेश्चन देखिए। तो दिया है कि JavaScript code can be written in, मतलब जावा स्क्रिप्ट हम JavaScript code can be written मतलब लिख सकता है, इन चारों में ऑप्शन में से जावा स्क्रिप्ट क्या लिख सकता है, ठीक है। JavaScript code can be written, इसे यदि आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है, मान लीजिए आप यदि पढ़ के नहीं गए हैं तो आप इस क्वेश्चन को, जो क्वेश्चन दिया रहता है एग्जाम में, ट्रिक बता रहे हैं आपको कि जो क्वेश्चन दिया रहता है इसे आप कम से कम दो तीन बार पढ़ें, फिर उसके बाद जो ऑप्शन आपको सही लगे उस पर टिक करके चले आइए। तो दिया है JavaScript code can be written in, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, JavaScript file and in H T M L document directly, ठीक है। हमारा जो जावा स्क्रिप्ट फाइल है, जावा स्क्रिप्ट फाइल और इन मतलब Java H T M L documents को डायरेक्टली रिटर्न करता है, ठीक है, लिखता है। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, दिया है among the following which one is, दिया है टेनरी ऑपरेटर। क्या दिया है, among the following, among the following which one is the ternary operator, मतलब इनमें से कौन सा, अ, टेनरी ऑपरेटर को फॉलो करता है, ठीक है, इनमें से कौन सा एक ऑपरेटर टेनरी ऑपरेटर को फॉलो करता है, तो ऑप्शन नंबर डी फॉलो करता है। क्या ऑप्शन नंबर डी में दिया है क्वेश्चन मार्क और क्या दिया है, कोलन दिया है। अगला क्वेश्चन दिया है file is side JavaScript, what is the file of, दिया है file is side JavaScript object, मतलब कौन सा फाइल एक जावा स्क्रिप्ट का ऑब्जेक्ट है, तो क्या है सर्वर दिया है, file is server side JavaScript object, क्या दिया है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया है how many keywords are three in JavaScript, दिया दिया है how many keywords are there in JavaScript three, sorry there, हाँ how many keywords are there in JavaScript to, क्या दिया है डिक्लेयर वेरिएबल और कॉन्स्टेंट्स दिया है, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा सी इसका राइट आंसर होगा। There are three keywords are there in, दिया है three keywords are three in JavaScript, ठीक है, दिया है कि how many keywords are three there in JavaScript.
तो क्या पूछा guys, how many keywords are there in JavaScript to declare variables are constant, क्या दिया है कांस्टेंट। तो ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? ऑप्शन नंबर सी, मतलब three. Three keywords are there in JavaScript to declare variables are constant. कौन कौन से हैं? वेरिएबल, लेट और क्या है, काउंट है। क्या है? वेरिएबल, लेट और क्या है, काउंट है। ऑप्शन तीन ऑप्शन होते हैं। कौन कौन से कीवर्ड्स होते हैं जावास्क्रिप्ट में? वेरिएबल, लेट और काउंट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा दिया है, which are the following is not an, क्या दिया है, which are the following is not a in valid JavaScript variable name. मतलब इनमें से कौन सा एक valid JavaScript variable name है? तो कौन सा है वैलिड not, मतलब वैलिड इन पूछा है कि इनमें से कौन सा एक वैलिड जावा स्क्रिप्ट कोड नहीं है, मतलब इनमें से वेरिएबल नहीं है। क्या है? वेरिएबल नहीं है। इनमें से कौन सा एक वैलिड वेरिएबल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तो किसी भी वेरिएबल के आगे हम नंबर्स नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, और बाकी सब सही है हम। तो जो ऑप्शन नंबर ए है ये एक वेरिएबल नहीं है, वैलिड वेरिएबल नहीं है। अगला क्वेश्चन, तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है गाइस, पूछ रहा है कि which types of, क्या पूछा है, which types of इन, हाँ दिया है which types of image maps can be used with JavaScript. कौन सा है? Option number B, client side images map. हम कौन से, मतलब जावा स्क्रिप्ट में पूछ रहा है कौन से मैप्स इमेजेस मैप का यूज कर सकते हैं जावा स्क्रिप्ट में, तो क्लाइंट साइड इमेजेस मैप्स, हम क्लाइंट साइड इमेजेस मैप का उपयोग हम जावा स्क्रिप्ट में कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन में हमारे क्या पूछा गया है कि, तो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए। आशा है कि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, और इसके पहले का वीडियो नहीं देखा तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का। और यदि इस वीडियो का PDF चाहते हैं या सभी ओ लेवल वीडियो का PDF चाहते हैं तो आपको हमारे telegram channel से जुड़ना होगा, आपको वहाँ पर मिल जाएगा PDF। तो पूछा है अगला question, which types of JavaScript language, मतलब जावा स्क्रिप्ट में कितने प्रकार के लैंग्वेजेज होते हैं। तो हमारा which types of JavaScript language, तो हमारा जो जावा स्क्रिप्ट है वो किस टाइप का है, तो ऑब्जेक्ट बेस्ड टाइप का है। क्या है हमारा जो जावा स्क्रिप्ट है वो ऑब्जेक्ट बेस्ड लैंग्वेज है। क्या है? Object based language JavaScript है, ठीक है, ठीक है। JavaScript language is object based. तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा।
अगला question, which types of JavaScript languages is, तो ऑब्जेक्ट बेस्ड होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, इतना ध्यान में रखिए। सॉरी, दो बार क्वेश्चन को रिपीट हो गया तो ध्यान में रखिए। हमारा अगला क्वेश्चन क्या होगा इस JavaScript variable are type typed, तो Java, javascript में जो वेरिएबल होते हैं वो किस टाइप के होते हैं, तो डायमेनिकली होते हैं। क्या है, डायमेकली टाइप के होते हैं, डायमेकली टाइप के होते हैं, इतना ध्यान में रखिए। मतलब हम उसमें बदलाव कर सकते हैं, डायमेकली मतलब बदलाव। javascript में जो वेरिएबल्स होते हैं डायमेकली टाइप के होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन दिया JavaScript code is written inside file कर दिया है हैविंग एक्सटेंशन, मतलब javascript का एक्सटेंशन क्या है, मतलब जो javascript का फाइल सेव करते हैं उसका एक्सटेंशन नेम क्या है, डॉट जे एस है। क्या डॉट जे एस लगाएंगे तभी हमारा फाइल सेव होगा और रन करेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर क्या, ऑप्शन नंबर सी। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, which JavaScript method is use to write on browsers console, क्या कंसोल, तो कौन से javascript में हम ब्राउज़र का उपयोग कर सकते हैं जो उसे कंसोल से कर सकता है, तो कौन से ऑप्शन का उपयोग करेंगे, ऑप्शन नंबर सी का प्रयोग करेंगे। ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया है, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, कंसोल डॉट लॉग, फिर ब्रैकेट में लगाया है, ठीक है, console dot log bracket, option number C इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है guys, the snippet that have क्या दिया, the snippet that has to be use to check if a is a is not equal to null is, ठीक है, तो दिया गया है, इसमें से दिया गया है कि मतलब पूछ रहा है कि a is not equal to null, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, option number D, if a, इसको मतलब पूर्ण विराम बोलते हैं, तो डबल इक्वल नुल, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया है which the following, sorry which दिया है which the which is the correct syntax to call and का दिया है extension external JavaScript file in the current H T M L document, मतलब हम पूछ रहा है कि इनमें से को, कौन सा सिंटेक्स सही है javascript एक्सटेंशन फाइल को H T M L file current H T M L file में लगाने के लिए या लॉगिन करने के लिए, तो कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर ए। तो स्क्रिप्ट फिर एस आर सी एट्रीब्यूट का यूज करेंगे, फिर इक्वल टू क्या दिया है is equal to, फिर दिया है comma double inverted comma JavaScript file dot J S, फिर डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, फिर स्क्रिप्ट को क्लोज किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला question, which of the operator is use to test if a particular properties exist on not, कर दिया है एग्जिट ऑन नॉट, ठीक है। तो कौन सा है, इन, इन ऑपरेटर का यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला question, JavaScript is also called client side JavaScript, ठीक है। नेविगेटर क्या है, navigator. JavaScript is also called, मतलब हम जावा स्क्रिप्ट को बुलाते हैं client side server JavaScript और नेविगेटर्स, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला question, which was the first browser to supported JavaScript, मतलब इन कौन सा, इन चारों में से कौन सा एक ब्राउजर है, ब्राउजर है जो जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट करता है। तो गूगल क्रोम, क्या है, गूगल क्रोम ये जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट करता है। Which was the first web browser to supported JavaScript, मतलब ये पहला वेब ब्राउजर है जो जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट करता है। तो थैंक यू गाइस, आज के लिए इतना काफ़ी। तो वीडियो अच्छा लगे तो इस सेशन को शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।